राजधानी रायपुर में कई अपराधों में शामिल एक विचाराधीन कैदी रायपुर कोर्ट में पेशी के बाद वापस जाते समय पुलिस कस्टडी से फरार हो गया। घटना को लेकर मिली जानकारी के अनुसार गुरुवार शाम को रायपुर कोर्ट में लॉकअप से एनडीपीएस कोर्ट रूम जाने के दौरान एक विचाराधीन कैदी प्रदीप आदिनाथ फाल्के दो आरक्षकों को चकमा देकर फरार हो गया। आपको बता दें कि फरार कैदी महाराष्ट्र के अहमदनगर का निवासी है, जिसे डीआरआई ने दो महीने पहले ही गिरफ्तार किया था। इसके तहत ही एसएसपी ने लापरवाही बरतने वाले दो आरक्षकों को निलंबित भी कर दिया है। वहीं पुलिस ने सिविल लाइन थाना में मामला दर्ज कर लिया है। रायपुर से भोलेश मिश्रा की रिपोर्ट।